ICC cricket world cup league two का मैच होगा UAE vs नीदरलैंड के बीच। मैं ना एक पॉइंट यहाँ पे शुरू में ऐड करूँगा। देखो, ये पिच में बहुत ज़्यादा स्पिन हो रहा है अल अमीरेट क्रिकेट ग्राउंड पे, क्योंकि इससे पहले यहाँ पे इमर्जिंग कप हुआ था, Asia cup, emerging Asia cup, और दो सीरीज़ और भी हुए थे, एक ट्राई सीरीज़ था और एक बायलेटरल सीरीज़ था, सेम वेन्यू में एकदम रिसेंट टाइम्स में। और ये जो टीम है ना नीदरलैंड, एक चीज़ देखो, नीदरलैंड ना स्ट्रॉन्ग टीम है, बट एक चीज़ तो बहुत क्लियरली एक्सपोज हो गया कि इनको स्पिन आता नहीं है। ये ओमान के साथ हार रहा है, यूएई के साथ चेस करते हुए हार रहा है, ओमान के साथ बैट फर्स्ट करते हुए हार रहा है, समहाउ दोस्तों हार रहे हैं और कोलैप्स हो रहे हैं, लिटरली कोलैप्स हो रहे हैं दोस्तों। लास्ट मैच में यूएई भी कोलैप्स खा के आ रहा है, बट स्टिल मेरा जो सजेशन रहेगा कि आप एक अच्छा टीम बनाओ, स्पिन फ्रेंडली पिच बनाओ और स्पिन फ्रेंडली टीम बनाओ, और स्लाइटली यूएई के स्पिनर्स ज़्यादा हावी हो सकते हैं कंपेयर टू नीदरलैंड के स्पिनर्स, ठीक है। नीदरलैंड के स्पिनर्स ना जनरली बहुत ज़्यादा टर्न नहीं कराते हैं, वो थोड़े से पेस से बॉल करते हैं, स्केट करते हैं, आर्यन दत्त जैसे प्लेयर्स जो लाइन लेंथ पकड़ के करते हैं। बट यूएई के पास अच्छे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है जो प्ले में आएगा, इवन ऑफ स्पिनर प्रेशर भी अच्छा कर रहा है, अच्छा मैच बनेगा। स्पिन फ्रेंडली पिच की पॉइंट में रहेगा, पिच रिपोर्ट तो बताऊंगा। अयान खान एक बहुत बढ़िया पंत मेरा मानना है इस मैच में हो सकता है, जैसे कि शकील अहमद दिक्कत दे रहा है दोस्तों नीदरलैंड्स को, इवन यूएई को भी दिक्कत दिया, और ध्रुव प्रसाद एक बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट चॉइस रहेगा इस मैच में। तो चलो डिटेल्स में Analysis करते हैं, समझते हैं इस मैच का क्या होगा बेस्ट टीम, कुछ भी अपडेट आता है इस मैच का, अगले मैचेस का कवरेज एंड डेमो टीम आपके साथ मैं शेयर करूंगा टेलीग्राम पे। आज एक और मैच भी है, क्वालिफायर ही है दोस्तों वो पचास ओवर फॉर्मेट वाला, वो भी हम लोग कवर करेंगे, ठीक है, इसके बाद। तो सब्सक्राइब नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। आते हैं अभी Analysis में। लास्ट मैच सात ग्यारह दो हज़ार चौबीस, पेसर्स बैटर्स स्पिनर्स सबके लिए कुछ ना कुछ है। इनिशियली शायद एक दो ओवर पेसर्स रहता है, बाकी दोस्तों स्पिन स्पिन और स्पिन है, ठीक है, ये मान के चलो। देखो लास्ट मैच में अठहत्तर पे दस विकेट गिरा, जो यूएई दोस्तों 79 पे छः विकेट गिरा दिया था ओमान का। तो यूएई ना अच्छा क्रिकेट खेल रहा है, ऐसा नहीं हो रहा है यूएई के मैचेस वन साइडेड। इससे पहले 132 पे 10, 133 पे 2, इसी वेन्यू का मैं बात कर रहा हूँ। 240 ये हुआ हेड टू हेड यूएई जो जीता था, और 240 बैट फर्स्ट बनाया था, 214 पे 10, उससे पहले 128 पे ऑल आउट ओमान ने किया था एक सौ उनतीस चेस। तो ये मैच में आप मान के चलो जो एवरेज स्कोर है 196 नियर अबाउट 200 शायद मैक्सिमम बने, और रन बनाना मुश्किल है, बॉलर्स ज़्यादा ट्राई करना है। हेड टू हेड में दो दो मैचेस हो चुके हैं, दोनों यूएई ने विन किया। देखो loss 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 one loss, और नीदरलैंड का one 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 loss loss, last दो मैच हारा है नीदरलैंड, पहले तक अच्छा क्रिकेट खेल रहे थे। आते ही यूएई से आर्यन शर्मा ओपन, मोहम्मद वसीम, वित्त अरविंद, विष्णु सुकुमारन, ये टीम ना अच्छा है। आर्यन चला नहीं है बट ये टीम मेरे हिसाब से ज़्यादा अच्छा दिख रहा है कंपेयर टू इतना दिन जो रोटेशन कर रहा था, ठीक है। और बॉलर्स भी अच्छे हैं इनके पास। अगर देखोगे आर्या मोहम्मद वसीम ने लास्ट मैच में तेरह, उससे पहले अठारह, एक मिड ओवर में चौवालीस बनाया था फर्स्ट इनिंग्स, अदरवाइज कुछ खास बैटिंग इसने किया नहीं है। आर्यांश ये ज़ीरो और सात ये भी अब तक चला नहीं है। भृत्य अरबिन थोड़े बहुत स्टार्ट निकाला है कन्वर्शन। स्पिन शकील अहमद से दिक्कत हो रहा है सबको। विष्णु सुकुमारन जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट लास्ट मैच हारा है, उससे पहले उन्नीस रन एक विकेट था प्रोबेबली हेड टू हेड में, और उससे पहले चार ओवर जीरो विकेट। थोड़े बहुत आपको पार्ट टाइम बॉलिंग करते हुए दिखेगा Vishnu, but generally part time करेगा क्योंकि इनके पास ना ध्रुव प्रसार है, अयान है, बसील हमीद है, बहुत सारे स्पिनर्स, राहुल भाटिया चार स्पिनर खेल रहा है, तो विष्णु का इंपॉर्टेंस बॉलिंग से बॉल लेसी हो जाएगा। यहाँ पे देखोगे तो राहुल चोपड़ा, इन्होंने एक मैच में अठहत्तर रन बनाया था, हेड टू हेड में आया था, मैं उस पॉइंट में आऊँगा। अच्छा प्लेयर है दोस्तों, ऐड कर सकते हो, बट फिलहाल मैं मिनिमम बैटल लूँगा और मैक्सिमम बॉलर ऑलराउंडर ट्राई करूँगा। अली नसीर इसको मत छोड़ो, हेड टू हेड में बहुत अच्छा बॉलिंग किया था, बट ना ये बैटिंग से ज़्यादा अच्छा चल नहीं रहा है, कीप it in mind. ये लेफ्टी बैटर है तो ओपोनेंट के पास जो लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर है उसके अगेंस्ट ये प्ले में आ सकता है। प्लेयर अच्छा है अली नसीर, रखना मेरे हिसाब से रखना ही सही चॉइस रहेगा आपके लिए। अयान खान लास्ट मैच में छः ओवर में दो विकेट, क्या हो गया ये छः ओवर में अयान खान का था लास्ट मैच में दो विकेट, बहुत बढ़िया प्लेयर है ये बंदा। उससे पहले नौ ओवर में एक, उससे पहले दस में एक, बैट बॉल दोनों से वैल्यू दे सकता है। उनतीस ओडीआई मैच में उनचालीस विकेट मस्ट have होना चाहिए, एक कैप बना सकते हो इस मैच में। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स को सपोर्ट हो रहा है बीच में। प्रशांत ने अच्छा किया सीजन, एक मैच में सात ओवर एक विकेट पचास, एक एक विकेट पाँच ओवर में दस में दो, ये भी अच्छा ऑप्शन है। अली नसीर, अयान, ध्रुव प्रसार, बसील हमीद एक और बढ़िया ऑप्शन है जिसने लास्ट मैच में तीन विकेट निकाले थे बारह रन बैटिंग से, उससे पहले नौ। देखो पिच ना स्पिन फ्रेंडली बहुत ज़्यादा है तो यहाँ पे बैटिंग करना थोड़ा टफ हो रहा है, बट बॉलिंग से अच्छा खासा वैल्यू प्रोवाइड कर रहे हैं स्पिनर्स, रखना चाहिए मेरे हिसाब से। राहुल भाटिया लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, छः ओडीआई मैच में तीन विकेट है इनका, एक एंड पकड़ के बॉल डालना जानता है, इसका बॉल में फ्लाइट थोड़े से कम होती है, ये थोड़े से डिफेंसिव नेचर का बॉलर है। जुनेद सिद्दीकी देखोगे तो बॉल फर्स्ट तगड़ा चॉइस है क्योंकि इनिशियली पेसर्स को हेल्प हो रहा है। आई रिपीट, बॉल फर्स्ट ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा। लास्ट हेड टू हेड में तीन विकेट भी निकाला। बॉल सेकेंड ड्रॉप रोटेट कर सकते हो, बट बॉल फर्स्ट मेरे हिसाब से रख लो क्योंकि पावर प्ले डेथ दोनों डालेंगे। मोहम्मद फारूक लेग स्पिनर अभी तो ज़रूरत नहीं है, लेट्स सी शायद चेंजेस ना करे। एक मैच खेला सात ओवर जीरो विकेट। मोहम्मद जवादुल्ला सात मैच सात का एवरेज चौदह रन छियालीस ओवर में सात विकेट है। टी ट्वेंटी में ज़्यादा अच्छा करता है जवादुल्ला बेसिकली। उम्मीद रहमान दो ओडीआई मैच में तेरह ओवर कुछ खास नहीं है। तनिसूरी शायद ही खेले पच्चीस रन, खेलता है तो ओपन कर लेगा। और स्टार्टिंग ओवर प्रसार अयान सिद्दीकी, डेथ में अयान सिद्दीकी अली नसीर करते हुए आपको दिखेंगे इस टीम से। आते हैं नीदरलैंड से, बट इससे पहले वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करो, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और ज्वाइन हो जाओ टेलीग्राम, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेंगे। मैक्स ओडॉइट विक्रमजीत सिंह के साथ ओपन करेंगे। Noah Croes, Scott Edwards, Bas de Leede, Shariz Ahmad, Ryan Klein होगा प्रोबेबल बैटिंग ऑर्डर। ये टीम से देखो मैक्स ओडॉइट आपको ओपन करते हुए दिखेगा, थोड़ा बहुत बैटिंग और हाँ ये ना बॉलिंग भी कर सकता है मुझे लगता है इस मैच में, क्योंकि ओपोनेंट के पास एक आधा लेफ्ट ही बैटर है अली नसीर जैसे जो पीछे बैटिंग करेंगे, तो शायद ओडॉइट बॉलिंग भी कर ले। पचास मैच तेरह ओवर एक विकेट, इसने ना नेपाल पे भी बॉलिंग किया था, ठीक ठाक बॉलिंग कर रहे थे।
विक्रमजीत सिंह, बहुत मुश्किल होगा इसको खेलना, क्योंकि ये इसको खेलना पड़ेगा ध्रुव प्रसार को। स्पिन हो रहा है पिच में और ऑफ स्पिनर को खेलना बहुत टफ है। प्रसार अच्छा लाइन लेन से डाल रहा है तो मेरे हिसाब से नहीं रखना चाहिए इसको। नोआ क्रोइस उनतीस एक मैच में, एक मैच में दो, मैं प्रेफर नहीं करूँगा इनको। स्कॉट एडवर्ड्स बहुत अच्छा स्पिन खेलता है, बट ये पिच ना स्पिनर्स के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। मतलब ये स्पिन अच्छा खेलता है compare to other player, but उतना भी अच्छा शायद नहीं। बट हाँ, विकी में किसी को तो रखना पड़ेगा और अभी के लिए सेफ बन रहा है स्कॉटी एडवर्ड्स। पब्लिक का भी चॉइस है, बट मैं बोलूँगा कि विक्टर अरविंद वो ट्राई कर सकते हो, क्योंकि मैं बिलीव करता हूँ कि जो स्पिनर है यूएई का वो ज़्यादा बेटर है कंपेयर टू नीदरलैंड का, और यूएई ज़्यादा हैबिचुएट है इस कंडीशन में खेलने में, क्योंकि शारजा वाला पिच में भी यूएई के प्लेयर्स खेलते हैं जो थोड़ा बहुत सेम है नेचर में, ठीक है, ऑल अमीरेट जैसे मिडिल ईस्ट के कंट्रीज़ है। बेस्ट डी लेडी अगर देखते हो तो बेस्ट चॉइस है, पब्लिक ने इनको कैप्टन बनाएंगे, बट ये ना बॉलिंग से कम बैटिंग से ज़्यादा वैल्यू दे रहे हैं दोस्तों, और ये लाजमी है। और क्योंकि ये पिच में स्पिनर्स फ्रेंडली है तो इसको बॉलिंग से ज़्यादा कुछ सपोर्ट नहीं मिल रहा है। हाँ, बॉल अगर फर्स्ट होता है तो शायद ये आपको सात आठ ओवर दे देगा, तो विकेट ले सकता है। तो बॉल फर्स्ट होता है तो डी को ऐड कर लेना टीम में, बट अगर बैट फर्स्ट होता है तो मत, आप बिना कैप जा सकते हो इसके साथ। बॉल फर्स्ट में कैप ज़रूर बन जाना। और हाँ, as a player definitely important है, बेस्ट प्लेयर है। फोर्टी थ्री ओडीआई में forty three wicket, nine hundred seventy six run. Shariz Ahmad ने लास्ट मैच में चार ओवर डाला, जीरो विकेट निकाला, नौ रन किया। उससे पहले सत्रह रन किया और दो ओवर में एक विकेट। थोड़े बहुत बैटिंग एंड बॉलिंग दोनों से वैल्यू दे सकते हैं, बट कंसिस्टेंसी इनके पास थोड़े बहुत नहीं, बहुत ही कम है, तो शायद अभी के लिए मस्ट पिक प्लेयर मेरा नहीं रहेगा। हाँ, अगर बॉल फर्स्ट होता है, क्योंकि पिच में स्पिन हो रहा है, आई रिपीट, बॉल फर्स्ट ले सकते हो, अच्छा चॉइस बनेंगे। दस बारह रन बैटिंग से एक आधा विकेट आपको दे सकते हैं, बॉल फर्स्ट ज़्यादा सही है। रायन क्लेन मैं प्रेफर नहीं करूंगा, इस पिच में स्पिनर्स के लिए बहुत कुछ है, पेसेस के लिए बहुत कम है, तो क्यों मैं प्रेफर करूँ। तेरह ओडीआई में बारह विकेट है, मे बी बॉल फर्स्ट ले सकते हो। रोलर वेंडर मैडवी मस्ट हैव होगा, सत्ताईस ओडीआई में उनतीस विकेट है, वन सिक्सटी सेवन रन, ये in any condition must be. अगर बॉल फर्स्ट होता है कैप बना सकते हो। लास्ट एट, लास्ट मैच में एट, आठ ओवर में एक, उससे पहले नौ ओवर में दो विकेट हेड टू हेड में। आर्यन दत्ता 42 मैच में फोर्टी सिक्स विकेट, एक एंड पकड़ के बॉल डालता है। As a player must pick है, बट मुझे लगता है एक विकेट ही लेगा और ज़्यादा से ज़्यादा दो। सेफ ऑप्शन है, टीम में रख लो, लाइन लेंथ इसका अच्छा है, पिच स्पिन फ्रेंडली है। टीन वैंडर गुटेन अच्छा बैटिंग से वैल्यू दे रहा है, मस्ट मस्ट है होना चाहिए। लास्ट मैच में बारह रन दो ओवर जीरो विकेट, उससे पहले बाईस रन आठ ओवर में एक विकेट, बैट बॉल दोनों से। और ये ना ऊपर बैटिंग करेगा दत्ता से, ठीक है, ये ऊपर बैटिंग करेगा दत्ता से, बैटिंग करना जानता है ये बंदा। पॉल वैन मेकरेन थोड़े बहुत हिटिंग और बॉल फर्स्ट तगड़ा चॉइस है, as a player must pick है, बॉल सेकंड ड्रॉप रोटेट।
कॉलिन एकरमैन सोलह ओडीआई मैच, चार सौ सत्ताईस रन, नाइन्टी वन ओवर, नौ विकेट। काइल क्लेन का कुछ ऐसा परफॉर्मेंस, माइकल लेविट भी टीम में चांसेस कम है। देखो ये टीम जो है ना वो पेसेस लेके आ रहा है और ये पिच में ना स्पिनर्स को चाहिए, तो ऐसे ही दोस्तों वीक बन जाता है नीदरलैंड। ओवर डिस्ट्रीब्यूशन आर्यन वैन गुटेन और दोस्तों रोले वेंडर मैडवी। डेथ में आर्यन वैन मिकरेन और वेंडर मैडवी, मुझे लगता है यहाँ पे वैन गुटेन वैन मिकरेन ये दो करेगा डेथ में, ठीक है। आर्यन दत्ता शायद एक आधा over according to condition, left right कौन बैटिंग कर रहा है। अली नसीर रहेगा पीछे तो शायद आर्यन दत्ता करे। लास्ट जो एलिमिनेट में एट टू एट वन है, दो सौ चालीस पर आठ विकेट पचास ओवर में नीदरलैंड ये रन चेज नहीं कर पाया था। राहुल चोपड़ा ने अठहत्तर, ध्रुव प्रसार पचास, तनिष सूरी अच्छा पोजीशन में था नीदरलैंड, सडनली कमबैक कर गया राहुल चोपड़ा और प्रसार के चलते ही हुई। नीदरलैंड बेस्ट डिलीवरी ने छियासठ इक्यावन, स्कॉट एडवर्ड्स वैन गुटन बाईस। अभी पिच और यूज़ हो रहा है तो I think मुझे ऐसा लग रहा है कि स्पिनर्स और ज़्यादा हावी होगा। चार विकेट नसीर ने निकाला, तीन जुनैद सिद्दीकी सेकंड इनिंग्स में, जो मैं थोड़ा सा सरप्राइज था। प्रशांत ने एक, अयान ने एक और विष्णु सुकुमारा ने एक। और इधर से बॉल वैन मेकरन ने दस में दो, वेंडर मेडवी नौ में दो, गुटिन आठ में एक, दत्ता एक, बेस्ट डिलीवरी और शरीज अहमद। अब चलते हैं हम लोग Dream11 टीम में। लाइक नहीं किया तो लाइक करो, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो, जुड़ जाओ टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी लिंक आपको। फिलहाल दोस्तों जो टीम बनेगा ना, देखो पब्लिक का चॉइस है स्कॉट एडवर्ड्स, बट वित्त अरविंद बहुत लॉजिकल डिफरेंशियल चॉइस है, रख सकते हो। मैंने एडवर्ड्स ही करेंटली लिया क्योंकि मैं स्मॉल लीग का टीम शो कर रहा हूँ। विक्रमजीत मैं नहीं लूँगा any condition. Chopra middle over में स्पिन खेलना मुश्किल है, बहुत अच्छा बैटिंग कर रहा है, करने दो इसको अच्छा, बट स्टिल मैं नहीं लूँगा। मैक्स ओडोएड ना क्योंकि बॉलिंग कर सकता है, मुझे लगता है पब्लिक ने इसके साथ जाएगा। मैं आपको रिस्क लेने को सजेशन दूंगा और नीदरलैंड से कि ओडोएड को ड्रॉप करो, ठीक है। अच्छा रिस्क होगा, लॉजिकल होगा, बता रहा हूँ किसको लेना है। वसीम मोहम्मद भी कुछ खास चॉइस नहीं है इस मैच में, बट स्टिल थोड़े बहुत मुझे बेटर चॉइस ही दिख रहा है क्योंकि मैक्स ओडोएड को ना लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स खेलना पड़ेगा अयान खान को शुरू से। Basil Hameed must pick, Bas de Leede must pick, Ayan Afzal must pick, Van Guten मेरा हिसाब से इंपॉर्टेंट चॉइस है, Naseer must pick, Prasad definitely must pick है। शरीज अहमद बॉल फर्स्ट लेना, बॉल सेकंड ड्रॉप। यहाँ से वैन मेकरन को लेंगे, रोलर वैंडर मैरवी को लेने वाले। जुनैद सिद्दीकी बॉल फर्स्ट लेना बहुत ज़रूरी है, फिलहाल मैं आर्यन दत्ता को ले रहा हूँ। जुनैद सिद्दीकी को बॉल फर्स्ट लेना ज़रूरी है। सेम बात है पॉल वैन मेकरन, बॉल फर्स्ट लेना ज़रूरी है। बॉल सेकंड जो भी कर रहा है वैन मेकरन और जुनैद सिद्दीकी हो, रोटेट करो और एक्स्ट्रा स्पिनर के साथ जाओ। एक ही बैटर रख सकते हो, ऐसा भी कर सकते हो ना, एक टीम में मैक्स ओडोइट को रखो, एक बार बारी बारी चेंजेस करना, एक बार वसीम मोहम्मद को रखना, बारी बारी इन दोनों के बीच रोटेशन करना। दो टीम के साथ खेल लो यार, एक ही टीम से खेलना पड़ेगा ऐसा नहीं है। मैं तो दो टीम के साथ खेलता हूँ, मल्टीप्लेयर खेल जाता हूँ, ऐसे लीग्स खेलता हूँ, ज़्यादा प्रॉफिटेबल होता है। कैप बीसी में बसील हमीद यार बहुत तगड़े दिख रहे हैं कैप बीसी में, अलोंग विद अयान मैं जाऊंगा। मैं ना इस मैच में बेस्ट डिलीवरी अगर बॉल फर्स्ट होता है तो शायद मैं कैप्टन बना दूँ, अदरवाइज मैं कैप बीसी नहीं बनाऊंगा इसको, मैं जस्ट एज अ प्लेयर जाऊँगा। फिलहाल ये रहेगा मेरा टीम, कुछ भी अपडेट आता है अगले मैच के कवरेज के साथ आ, मिलते हैं मैच टाइम पे टेलीग्राम पे। Thank you दोस्तों।